हलो दोस्तों स्वागत है आपका get it clear चैनल पर दोस्तों आपकी हिमाचल परदेश health and family welfare की important update आई है तो आईए हम जल्दी से जान लेते हैं कि क्या महत्तपन बात इस update में mention की हुई है दोको दोस्तों यहाँ पर इनकी तरफ से एक office order आया है जिसमें mention किया हुआ है कि यहाँ पर रहे थी है तो जिन लोगों को regular किया जा रहा है उनका name, address, date of birth, category, date of joining और place of posting कहां हुई है वो mention करके रखा हुआ है तो करने आप यहाँ से check out कर सकते हैं दोस्तों जो इनकी orders है वो इनकी official website पर भी रहेंगे जुनोंने mention कर दी है आप वहाँ से भी इसको देख सकते हैं देख basis के उपर है और and liable to be terminated at any point by a month's notice from either side और guys यहाँ पर जो है उन्होंने बोलके रखाया है कि आपको कुछ certificate produce करने होंगे before joining the duty and respective institution जिसे की medical fitness का certificate, educational qualification, character certificate, bonafide certificate, SCST का certificate, declaration जो तिये candidate के वाला certificate जी होगा और guys यहाँ पर आपको जो है वो आपको कोई T.A.D.A. नहीं मिलेगा duty को join करने का and guys जो भी आपके terms and condition है आपने भी उनको अच्छे तरीके से read कर लेना है एक बार duty को join करने से पहले क्या आपको कौन कौन से certificate जो है वो produce करने होंगे and guys जहाँ से आपको PDF अविलेबल होगी उसका link में description box मों डाल होंगी तो आप वहाँ से भी check out कर सकते हैं ठीके दोस्तों तो guys अगर आपको वीडियो अच्छा और helpful लगा हो तो get it clear channel को like कीजिए share कीजिए and subscribe कीजिए thank you have a good day and all the best